नमश्कर दोस्तों, बोल्ट स्काय में आपका स्वागत करती हूँ। अज इस वीडियो में हम बात करेंगे उस व्यायाम के बारे में जिसको करने से मासपेश्यों की गहरी पड़ते तनाव रहित हो जाती हैं। इससे करने के लिए सबसे पहले पीठ के बल आराम से लेटें और बाजवों को कंधे की उचाई तक बाहर की ओर फिलाएं। पूरक करते हुए बाई एड़ी को दाई पैर के अंगूठे वा दूसरी उंगली के बीश ले आएं। टांगे सीधी रहेंगी। रेचक करते हुए दोनों पैरों को दाई और तब तक लुड़काएं जब तक वो फर्ष न छूलें। और इसी के साथ साथ सिर को बाई और मोड़ें। बाजू और कंधे फर्ष को छूते रहेंगे। पूरक करते हुए बीच में आ जाएं। इस अभ्यास को तीन बार करें। पैरों के स्थिती बदल लें और दूसरी तरफ मुड़ने का अभ्यास तीन बार करें। प्रारंबे के स्थिती में लौटाएं। धीमे मुढ़ने के सतत अभ्यास का श्वास के साथ सामंजस से और सिर्वा टांगों के विप्रीद दिशाओं के साथ साथ मुढ़ने की ओर अपना ध्यान बनाय रखें रीड की हड़ी के पास वाली सभी मासपेश्यों को आरामव शक्ति प्राप्त होती है पीछे की सभी मासपेश्यों की गहरी परते तनाव खिचाव रहत होती है और रक्त आपूर्ती अधिक मात्रा में करती है यासन सामंजस से पूर्ण गहरी सास प्रक्रिया प्रदान करता है तीवर पीठ दर्द की अवस्था में यासन ना करें तो इस तरह अगर आपको भी मासपेश्यों की गहरी पर्तों में तनाव महसूस होता है तो आप इस आसन को कर सकती है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसे ही योगासनों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहे बोल्ट सकाई से